राजस्तान कॉंग्रेस की और से महंगाई किसानों के समर्थे में पेट्रोल डीजल के दान किसकर से बढ़ रहे हैं उसके खिलाफ पद्यात्रा निकाली जा रही है यहां पर देखिए उट के रेगिस्तान का जहाज कहलाता है उस पर राजस्तान के मुख्य सचे तक और उनके पीछे लगाता केंद्र सरकार खिलाफ नारेबाजी हो रही है क्योंकि राजस्ता में कॉंग्रेस की सरकार है महंगाई को मुद्दा बनाते हुए लगातार यह सभी लोग अपने-पने समर्थे विदायकों के साथ आगे चल रहे हैं महीलाएं भी है यहां पर यह देखे मही हैं टेक्टर पर बैठकर टेक्टर पर बैठकर आंदोलन को संकेत दे रही है कि किस कदर महंगाई के सासाथ किसानों के मुद्दे भी इन पर असर कर रहे है राजनितिक मुद्दा हो सकता लेकिन संकेत यही है कि केंद्र सरकार कम से कम आंदोलन कर रहे हैं किसानों की बात मेहंगाई के लिए कर रहे हैं या किसानों का मुद्धी सरकार लेकाइए उसके खिलाब पूरा प्रदेश और पूरे देश के किसान आम आवाम रोड पर है और आज ये जिला कॉंग्रेस कमेटी जैपूर की ओर से जो रेली निकाली गई है किसानों के समर्तन में रेली है ये रेली नहीं रेला है अभी पंजाब के अंदर जो चुनाओं के अंदर जो रिजल्ट आया है पूरा देश का आवाम किसान और सब लोग मुद्धी सरकार के खिलाब है ये कानुन वापस लेके रहेंगे यह देखें फिर से देखें टेक्टर पर बैठें और खिसानों के अंदर लोन को समर्सन देने की कोश्ट कर रहें लगातार आपकी नजर जहां तक जाएगी वहां तक मैं इंबाज साब से बातचित करता हूँ वाई सब किसानों की बात उठा रहें या महंगाई की चिसानो की और महंगाई की दोनों चीजों केंदे सरकार को जो तानशाही सरकार है उसकी खिलाग जो एक कान बेरा और अंद्र तरीके से जो सरकार चली उसको जगाने के लिए हम भी प्रदेशन कर रहे हैं आपके आवाज पहुंचेगी अगर ऐसे करेंगे तो हम उम्मीद करते हैं इस तरीके से को समर्थन कर रहे हैं इससे ज्यादा अच्छे तरीके से आवाज पहुंचेगी यह लगातार यह देखिए तमाम मंत्री हैं तमाम विधायक हैं सभी लोग दर्ना प्रदेशन इस पैदल भार्थ में शामिल है कैमरामें दिनेश कुमावत के साथ स्रीवतसन ज झाल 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 झाल